Hello guys, welcome back to my channel trendy tips. And आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ Haircut शेयर करने वाली हूँ। बेसिकली मैं यहाँ पे layer haircut करूँगी अपने लॉन्ग हेयर में। आ, थोड़ा सा मैं लेंथ भी शॉर्ट करने वाली हूँ। रीज़न काफ़ी ज़्यादा टाइम हो गया है एंड मैं थोड़ा चाहती हूँ थोड़ा मेरा लेंथ जो है शॉर्ट हो जाए, थोड़ा लुक चेंज हो जाए मेरे। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आगे की साइड पे एक पोनी टेल बना रही हूँ। थोड़ा वीडियो फास्ट फॉरवर्ड में है। रीज़न अगर मैं नॉर्मल स्पीड में करती तो काफ़ी ज़्यादा लंबी वीडियो जाती और आप लोग हो जाते बोर। तो इस वजह से सबसे पहले मैंने एक स्ट्रेट सिंपल अच्छे से टैंगल फ्री अपने हेयर करने के बाद एक रबड़ बैंड लगा दिया front में। नाउ मैं सेकंड रबड़ बैंड लगा रही हूँ थोड़ा गैप देके, जिससे कि जो मैं Haircut करूँ तो जिस मेरे ज़्यादा बाल बज ना हो एंड मेरा मैं अगर जो चॉप करूँ अपने हेयर तो आ, मतलब ऊपर नीचे Haircut ना हो, इवन हो। इस वजह से मैं नेक्स्ट Haircut लगा रबड़ बैंड और लगा रही हूँ एंड that much length मैं अब अपने हेयर की कट कर दूँगी। सो uh, ये रबड़ बैंड के मैं ऊपर से कट करूँगी, नीचे से कट करूँगी तो मेरे पूरे एरिया पे फ़र्श पे बेसिकली मैं बैठी हुई हूँ तो वहाँ पे सब पे मैट पे हेयर हेयर बिखर जाएंगे। तो इसलिए मैं रबड़ बैंड के ऊपर से कट कर रही हूँ। थोड़ा नीट भी रहता है एंड ईजीली हो जाता है। आप थोड़ा अच्छी क्वालिटी की सीज़र ले सकते हैं गाइज, मेरे पास अवेलेबल नहीं थी घर में, तो मेरे पास जो सीज़र थी मैं उसी से हर का अभी काम चला रही हूँ। अगर आपके पास है आप थोड़ा बड़े साइज़ की भी सीज़र ले सकते हैं। नाउ मैं एकदम से अपने बड़े अपने हेयर को ज़्यादा लेंथ में चॉप ना करते हुए एक बार मैं अपनी पूरी पोनी टेल को ओपन करके देख लेती हूँ कि जो मुझे लेंथ चाहिए उतना ही मैंने चॉप करा है या फिर मुझे अभी और शॉर्ट करने हैं। सो नॉर्मली मैंने अपने ओपन करे हेयर एंड आप देख ले, आप देख सकते हैं एक चीज़ कि थोड़ा वैसे नीचे है लेयर्स। हम्म ना एंगल मैंने चेंज किया है। अब देखिए कि जो मेरी लेयर्स है ना वो इवन आई है, मतलब ऊपर नीचे ब्रेक नहीं हो रही है, जितनी भी लेयर्स है वो अच्छे से आई है। अभी भी मुझे लेंथ अपनी बालों की काफ़ी ज़्यादा लंबी लग रही है, तो मैं अगेन अपने बालों को और चॉप करूँगी। मुझे लग नहीं रहा था कि मेरे बाल शॉर्ट हुए हैं इसलिए। तो that much of my hair length मैं अगेन कट करने वाली हूँ, क्योंकि अगर Haircut कर रहे हैं आप लगे ना आपके Haircut हुए तो क्या फ़ायदा। Now again मैं अपना रबड़ बैंड के ऊपर से अपने हेयर को चॉप करूँगी। मुझे थोड़ी लेंथ ज़्यादा लग रही थी तो मैंने थोड़ा सा दोबारा से सोचा कि थोड़ा और डाउन कर लेते हैं। Now again मैं यहाँ पे चॉप कर रही हूँ अपने पूरे के पूरे हेयर। स्ट्रेट लाइन में मैं सिंपली चॉप कर रही हूँ।
ये काफ़ी ज़्यादा इजी प्रोसेस है गाइस layer cut करने का। एंड uh, आप अगर सही तरीके से करेंगे एंड थोड़ा शांति से आराम से थोड़ा टाइम दे के कीजिए, जिससे कि अपनी जो आपने पोनी टेल बनाई है वो एकदम टाइट एंड नीट हो, जिससे कि अगर आपके बालों में कोई भी टेंगल्स वगैरह होंगे और आप Haircut कर देंगे तो फिर बाद में आपको दिक्कत होगी। तो इस वजह से फर्स्ट मैंने ये अपना Haircut कर लिया है। मुझे अभी भी अनइवन लग रहा है तो मैं इसको इक्वल कर लूँगी थोड़ा सा, क्योंकि मेरा थोड़ा सीज़र का इशू था। तो आप देख सकते हैं मेरे को थोड़ा ज़्यादा टाइम लग रहा था इसमें करने में, क्योंकि ओनली because of scissor, उसका मैं कुछ नहीं कर सकती थी क्योंकि मेरे पास है ही नहीं। कोई नहीं गाइस, मैं इसी से भी काम चला रही हूँ। अगेन मुझे अभी भी थोड़ा इवन अनइवन लग रहे थे, मिड पार्ट से बेसिकली ज़्यादा लग रहा था। नाउ अपने हेयर्स को थोड़ा फैला लीजिए अपने फिंगर्स के बीच में से और उसको आ, थोड़ा सा लाइट कर लीजिए नीचे से, जिससे कि एकदम स्ट्रेट चाप मतलब शार्पनेस आपके बालों में ना आए। Now again मैं अपने बालों को ओपन करूँगी। देख सकते हैं आप कितने अच्छे से layer आई है आपके हेयर में, बिल्कुल इवन। आप फ़ैन ऑफ रखिएगा जब अपना Haircut करें, अदरवाइज़ बाल पंखे की हवा से, एसी की हवा से, कूलर की हवा से हिलेंगे तो आपका Haircut उससे भी ख़राब हो सकता है। सिंपल मैं अपने एक बार हेयर को कोम कर रही हूँ। इस Haircut में सिर्फ एक दिक्कत रहती है, इन केस अगर आपको v cut चाहिए गाइस, पीछे से बैक से वी शेप चाहिए तो आप इसको एज इट इज़ छोड़ सकते हैं, बट मुझे वी शेप पसंद नहीं है बालों में पीछे, या फिर मुझे थोड़ा स्ट्रेट या फिर यू शेप जो होती है वो पसंद है। वी शेप को मैं प्रेफर नहीं करती क्योंकि बाद में वो नीचे से जाके है ना कुछ टाइम बाद काफ़ी ज़्यादा थिन हो जाती है और बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती। तो नीचे से मैंने एक रबड़ बैंड और लगाया और अपने हेयर को मैं यहाँ से चॉप कर दूँगी। इस प्रोसेस से क्या होगा, जो आपका पीछे में हेयर है वो वहाँ से स्ट्रेट हो जाएंगे एकदम। अगर आपको थोड़ा बैकग्राउंड नॉइस आ रहा होगा तो उसके लिए I am really sorry, क्योंकि मैं यहाँ पे कंस्ट्रक्शन चल रही है और इस वजह से आपको थोड़ा बैकग्राउंड में इशू आ सकता है। नाउ मैं अपना क्राउन एरिया में जो हेयर्स हैं उनको लूँगी। रीज़न front से मैं थोड़ा शॉर्ट करूँगी अपने हेयर को। मैं क्राउन एरिया को गाइस प्रेफर कर रही हूँ, क्राउन एरिया के ही बाल ले रही हूँ। क्राउन एरिया के अलावा मैं कोई हेयर नहीं लूँगी अभी फर्स्ट।
कोई कोई लोग होते हैं कि मतलब अपने क्राउन एरिया से ईयर की तरफ से सेक्शन कंप्लीट स्ट्रेट लाइन लेके आगे की तरफ के सारे बाल कट कर देते हैं। बट उससे क्या होता है कि आपके जो बालों का जो अमाउंट है ना वो बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम ज़्यादा चॉप हो जाता है। तो काफ़ी ज़्यादा जो आपकी layer Haircut है ना, लेयरिंग में अगर आप crown area, mid area basically आप अपनी आईब्रो के दोनों आर्च के इवन लाइन लेंगे तो आप और अपने क्राउन एरिया तक जाइए, वहाँ तक आपको अपने हेयर लेने हैं, तो आपके जो लेयरिंग होगी ना वो काफ़ी अच्छे से मिक्स हो जाएंगी आपके rest of your hairs. Otherwise आपको स्ट्रेट लाइंस दिखेंगी और पीछे के जो layer होंगे और जो आगे के layer होंगे उनमें काफ़ी ज़्यादा गैप आ जाएगा, तो वो भी अच्छे नहीं लगेंगे लगेंगे। तो मैं फर्स्ट अपने हेयर लेंथ को यहाँ से थोड़ा और शॉर्ट कर रही हूँ। आप चाहे तो ये स्किप भी कर सकते हैं अगर आपको front से शॉर्ट नहीं करने अपने हेयर, अगर आपको front से शॉर्ट करने हैं। इन केस अगर आपको सिर्फ और सिर्फ front hair cut करना है, अपने पीछे की लेंथ को नहीं छेड़ना, तो आप इस तरीके से अपने आगे के बालों में layer Haircut भी कर सकते हैं। और इस तरीके से मैं कर रही हूँ जिससे कि थोड़ा शार्प कट ना आए, because sharp cut अब अच्छा नहीं लगता है front के हेयर्स में। अगेन मैं अब पीछे की तरफ से जाऊंगी और अपने इस सेम पार्ट को ना दो पार्ट में डिवाइड कर लूँगी अपने हेयर्स को। और ये मेरा वेरी front सेक्शन है, इसको अगेन मैं रबड़ बैंड से टाई करूँगी। और इस पार्ट को मैं थोड़ा और शॉर्ट करूँगी। अगर आप चाहते हैं कि अपना हेयर आपके चिन एरिया तक आए तो आप इतना भी शॉर्ट रख सकते हैं, बट मैं लिटिल बिट और शॉर्ट कर रही हूँ। वैसे भी मैं अराउंड काफ़ी ज़्यादा टाइम, बहुत ज़्यादा अराउंड मेरे ख्याल से मुझे डेढ़ दो साल तो आराम से हो गए होंगे Haircut नहीं हुआ मेरा। Now guys मैं आपको अपना फाइनल लुक शेयर करूँगी। यहाँ पे भी सेम टेक्निक मैं कर रही हूँ, थोड़े से अपने बालों को स्प्रेड करके आ, थोड़ा सा जिगजैग जिगजैग मोशन में कट कर लूँगी, जिससे कि काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेट Haircut ना लगे मेरा। That is guys, अगर आप चाहते हैं कि आ, अपने हेयर को आगे से ज़्यादा शॉर्ट ना करें, आप वो अप टू you है, आप कर सकते हैं, लॉन्ग हेयर भी रख सकते हैं। बट मैंने long layer cut के साथ थोड़ा आगे से front से शॉर्ट रहेगा तो लगेगा कि हाँ मैंने कुछ Haircut कराया है। वैसे वो काफ़ी ज़्यादा टाइम बाद करवाया था तो वो होना भी चाहिए।
Now front से आप देख सकते हैं कितने अच्छे लग रहे थे, बढ़िया लग रहे थे, मस्त एकदम। बैक से इस तरीके से ये लेयरिंग आएगी पूरी की पूरी। मेरे स्ट्रेट हेयर है तो इस वजह से आप लोग को इतना ज़्यादा पता नहीं चल रहा होगा, बट थोड़ा सा ध्यान से देखिए तो आपको दिख ही जाएंगे गाइस। कोई नहीं, होता है, मैं समझ नहीं आ रहा मैं क्या बोलूँ अभी। नाउ मैंने अभी हाई पोनी टेल बनाई है। हाई पोनी टेल भी काफ़ी अच्छी। And guys please subscribe my channel, like my video and comment करना done, and please share with your friends and family. Thank you for watching guys, bye.